गुड इवनिंग। आज यहाँ पर देख सकते हैं एक जो नोटिफिकेशन, एक एडवर्टाइजमेंट जो जारी किया गया है। यहाँ पे आपका Bombay High Court की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है और इसमें इस जो एडवर्टाइजमेंट में वैकेंसी आपका यहाँ पे देखिए, आपका सॉफ्टवेयर जो प्रोग्रामर, डेवलपर ओब्लिक आपका कोडर्स का है, उसमें देखिए आपका 26 वैकेंसी है। दूसरा जो पोस्ट है यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे ये आपका data entry operator, data entry operator का आपका 50 जो वैकेंसी है, ठीक है। तो ये दोनों पोस्ट का टोटल जो वैकेंसी आपका 76 जो वैकेंसी आपका Bombay High Court, जो Bombay High Court और जो इसका बेंचेस है, ठीक है, वहाँ पे जो वैकेंसी आपका 76 वैकेंसीज है। जैसे ये सबसे पहले देखिए आपका Bombay High Court और इसका जो बेंचेस है जैसे आपका औरंगाबाद और नागपुर, यहाँ पे ये तीनों जगह पे मिला के आपका 76 वैकेंसी दिया हुआ है। जो लेटेस्ट स्टेज में दिखा दूंगा आपका औरंगाबाद में कितने वैकेंसी है, नागपुर में कितने वैकेंसी है और आपका Bombay High Court में कितना वैकेंसी है। तो इसका जो selection process को Bombay High Court conduct करेगा, ठीक है। और ये आपका जो है कंट्रैक्चुअल वैकेंसी है और 12 महीना के लिए सबसे पहले जो आपका दिया जाएगा अपॉइंटमेंट दिया जाएगा, इसमें 12 महीना के लिए दिया जाएगा और उसके बाद ज़रूरत के हिसाब से आपको आपका इसका जो पीरियड को एक्सटेंड किया जाएंगे। इसमें बहुत अच्छा खासा इसमें सैलरी भी दे रहा है, ठीक है। सैलरी मैं दिखाना चाहूँगा लेटर स्टेज में, अगर दिखाऊंगा तो आप लोगों को सम, समझ में आएगा, ठीक है। देखिए इसमें क्लियरली मेंशन किया गया है the appointment may be extended as as then existing requirement of the high court. इसमें क्लियरली बताया गया है ये जो आपका टेन ईयर को बढ़ाया जा सकता है, ये कोर्ट का रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो है आपका एक्सटेंड किया जाएगा। इसके लिए ये जो आपका वैकेंसी के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है मांग किया गया है, जो वेबसाइट यहाँ पे देख सकते हैं, जो Bombay High Court का वेबसाइट यहाँ पे दिया गया है, इस वेबसाइट पर आपको आवेदन करना होगा। आवेदन का जो स्टार्टिंग डेट है यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे 23 सितंबर 2022 से आपका आवेदन स्टार्ट हो जाएगा। ऑनलाइन आवेदन ही मान्य होगा। और यहाँ पे देखिए क्लोजिंग डेट आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे आपका जो वेडनेसडे बारह अक्टूबर बारह अक्टूबर 2022 तक आप जो है शाम को 5 बजे तक इस पद के लिए आवेदन कर पाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्लियरली बताया गया है, इसमें जो एप्लीकेशन एक्सेप्ट किया जाएगा सिर्फ ऑनलाइन मोड में ही एक्सेप्ट किया जाएगा। अदर किसी मोड में अगर कोई कैंडिडेट्स अप्लाई करता है या मेल के जरिए अगर कोई कैंडिडेट्स अप्लाई अप्लाई करता है, उनका एप्लीकेशन को रद्द कर दिया जाएगा, नहीं माना जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए अभी सैलरी की अगर बात करें, सैलरी देखिए अच्छा खासा सैलरी दिया जा रहा है। जैसे सबसे पहले देखिए आपका सॉफ्टवेयर प्रोग्रामर जो कि डेवलपर ऑब्लिक कोडर्स का जो वैकेंसी है, जैसे 26 वैकेंसी है, इसमें देखिए जो पी आपका जो सैलरी दिया जाएगा ये आपका फिक्स्ड पे है। इसके साथ आपको कोई डीएनएस अलाउंस या अदर अलाउंसेस नहीं मिलेंगे। ये देखिए उसके लिए सैलरी आपका चालीस हज़ार आठ सौ चौरानवे रुपया पर महीना मिलेंगे, ठीक है। और इसके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की बात करें, सबसे पहले तो एक जो कैंडिडेट्स है degree in computer science, degree in आपका कंप्यूटर कंप्यूटर साइंस होना चाहिए या कंप्यूटर एप्लीकेशन या कंप्यूटर मैनेजमेंट से होना चाहिए, ठीक है। डिग्री इन कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन या कंप्यूटर आपका मैनेजमेंट साइड से आपका डिग्री होना चाहिए। उसके साथ साथ यहाँ पे देखिए वन ईयर का जो एक्सपीरियंस एक्चुअल जो आपका प्रोग्रामिंग के ऊपर आपका एक्सपीरियंस चाहिए। जैसे कि यहाँ पे देखिए शुड है आपका एक्सपोजर टू आपका लिनक्स, यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम, आपका ऑब्जेक्ट जो ओरिएंटेड जो प्रोग्रामिंग, पॉपुलर आपका R D B M S, ठीक है। इसमें क्लियर आपको क्लियर करा दिया गया है। यहाँ पे अभी बात करेंगे जो आपका second vacancy data entry operator. Data entry operator का यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे आपका पचास वैकेंसी है और इसमें देखिए आपका फिक्स पे जो दिया जाएगा इकतीस हज़ार आपका चौंसठ रुपया दिया जाएगा पर महीना दिया जाएगा, ठीक है। और इसके लिए जो कोई भी जो कैंडिडेट्स है यहाँ पे देखिए ग्रेजुएट होना अनिवार्य है, ठीक है। किसी भी स्ट्रीम से हो सकता है ग्रेजुएशन, ग्रेजुएट हो सकता है, किसी भी स्ट्रीम से हो सकता है। बट इसमें बताया गया है कि जैसे जैसे जो कैंडिडेट्स है आर्ट साइंस आपका कॉमर्स किसी भी साइड से हो आपका ग्रेजुएट हो सकता है। उसके साथ साथ आपको एक आईटीआई सर्टिफिकेट चाहिए, टाइपिंग स्पीड के बारे में एक आईटीआई सर्टिफिकेट आपको चाहिए। उसके अलावा कंप्यूटर सर्टिफिकेट आपको चाहिए कि आप कंप्यूटर क्वालिफाइड है करके, ठीक है। ये इसमें प्रेफरेंस ज़्यादा दिए जाएंगे जो कैंडिडेट्स है आपका डिग्री जो कंप्यूटर साइंस का अगर कोई कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करता है उनको प्रेफरेंस ज़्यादा दिया जाएगा। बट इस पोस्ट के लिए बाकी नॉर्मल ग्रेजुएट किसी भी स्ट्रीम से जो कैंडिडेट्स इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। बट उनके पास यहाँ पे देखिए उनके अलावा ग्रेजुएशन जो आपका ग्रेजुएट के अलावा और सर्टिफिकेट देखिए क्या क्या चाहिए। ग्रेजुएट के अलावा देखिए यहाँ पे एक सर्टिफिकेट चाहिए जो गवर्नमेंट कमर्शियल सर्टिफिकेट, गवर्नमेंट आपका यहाँ पे देख सकते हैं जो कमर्शियल एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट एक चाहिए जो कि आपका कंडक्टेड होना चाहिए ब्यूरो ऑफ आपका गवर्नमेंट ऑफ एग्जामिनेशन। ये देखिए आपका जो गवर्नमेंट कमर्शियल सर्टिफिकेट दिया है, सर्टिफिकेट एग्जामिनेशन जो वो आपका देखिए कंडक्ट किया होना चाहिए bureau of government examination Maharashtra state, ठीक है। अगर ये जो सर्टिफिकेट है यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे आपका जो गवर्नमेंट कमर्शियल सर्टिफिकेट ये आपका bureau of government examination Maharashtra state से होना चाहिए, या अगर वो नहीं है, अगर नहीं है तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए for English typing test. ITI certificate for English typing test आपका स्पीड होना चाहिए चालीस वर्ड्स प्रति मिनट की रफ्तार से आपके पास आईटीआई सर्टिफिकेट कम से कम होना चाहिए, ठीक है। उसके साथ साथ देखिए आपका कंप्यूटर सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए, computer proficiency in operation of word processor in Windows, Windows and Linux, ठीक है। तो आपका कंप्यूटर सर्टिफिकेट इसके साथ साथ आपका होना अनिवार्य है अगर नॉर्मल ग्रेजुएट कैंडिडेट है तो।
तो आशा करता हूँ ये जो eligibility को आप लोग समझ पाएंगे, ठीक है। तो अभी बात करते हैं, देखिए यहाँ पे ये जो आपका जो कंप्यूटर सर्टिफिकेट की बात किया मैंने अभी जो लास्ट स्टेज में, इसको थोड़ा दोहरा देता हूँ, हो सकता है कोई कन्फ्यूजन में बंदा रह जाए, ठीक है। सबसे पहले तो देखिए आपका जो आपका डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए यहाँ पे सबसे पहले कोई कैंडिडेट ग्रेजुएट होना चाहिए। ग्रेजुएट मतलब किसी भी स्ट्रीम से, एनी स्ट्रीम से हो सकता है, बट इसमें प्रेफरेंस जो दिया जाएगा कंप्यूटर साइंस में डिग्री किया हुआ कैंडिडेट्स को इसमें प्रेफरेंस दिए जाएंगे। उसके साथ साथ मान लेते हैं कोई कैंडिडेट नॉर्मल ग्रेजुएट है, चाहे आर्ट्स आर्ट्स कॉमर्स या साइंस साइड से ग्रेजुएट है, बट कंप्यूटर साइंस नहीं है, तो उनके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगा देखिए आईटीआई सर्टिफिकेट। अगर आपके पास आईटीआई टाइपिंग सर्टिफिकेट है, आईटीआई टाइपिंग सर्टिफिकेट अगर है, ठीक है, तो आप इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। उसके अलावा आपका कंप्यूटर का सर्टिफिकेट, कंप्यूटर सर्टिफिकेट चाहिए, ठीक है, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट आपको चाहिए, ठीक है, तभी आप इस पद के लिए आवेदन कर पाएंगे। बट ये जो कंप्यूटर कोर्स आपका जो जो कंप्यूटर कोर्स का जो सर्टिफिकेट देखिए कौन सा यूनिवर्सिटी से आपका होना चाहिए या कौन सा इंस्टीट्यूशन से आपका कंप्यूटर सर्टिफिकेट चाहिए, यहाँ पे मैं क्लियर करा देता हूँ। देखिए आपका देखिए university established under Maharashtra university act यहाँ से होना चाहिए, अन्यथा आपका गोवा महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड, यहाँ पे Goa Goa Maharashtra state board technical education side से होना चाहिए, या एनआईसी या आपका डीओ ईएससीसी या एपटेक से होना चाहिए, या नीट से होना चाहिए, या देखिए यहाँ पे आ, सी सी डेक सी डेक से होना चाहिए, या डाटा प्रो से होना चाहिए, एसएसआई से होना चाहिए, या बोस्टन से होना चाहिए, या क्रेडिट आपका जो यहाँ पे देखिए सेडिट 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 से होना चाहिए, या आपका यहाँ पे M S M S seat M S seat से आपका इस तरह की जो इंस्टीट्यूशन यहाँ पे जितने इंस्टीट्यूशन दिया गया है, ठीक है, इसी इन्हीं इंस्टीट्यूशन से अगर आपका आपके पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट है, आप इस पद के लिए आवेदन कर पाएंगे। नेक्स्ट अभी बात करेंगे यहाँ पे देखिए जो जो कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा, यहाँ पे क्लियरली बताया गया जो कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा ऑन the basis of उनका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है और एक्स, उनका एक्सपीरियंस और प्रैक्टिकल टेस्ट करवाए जाएंगे। प्रैक्टिकल टेस्ट के साथ जैसे प्रैक्टिकल टेस्ट आपका कंप्यूटर में टेस्ट करवाए जाएंगे, उसके अलावा इंटरव्यू करवाए जाएंगे। तो ये क्लियर है आपका selection process. एक तो आपका क्वालिफ जो क्वालिफिकेशन और आपका एक्सपीरियंसेस, अगर आपने पहले से कहीं डिपार्टमेंट में काम किए हैं, ठीक है, तो उसका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर है तो तो आप दे सकते हैं। और दूसरी आपका प्रैक्टिकल टेस्ट और इंटरव्यू के आधार पर आपका फाइनल सिलेक्शन किए जाएंगे। अगर यहाँ पे देखिए कोई कैंडिडेट कोई कैंडिडेट्स का जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर जो मार्कशीट में अगर परसेंटेज में नहीं है, परसेंटेज में नहीं, अगर ग्रेडिंग सिस्टम में है, तो आपको उसी यूनिवर्सिटी से एक जो है कन्वर्स कन्वर्जन के लिए वो जो आपका ग्रेड पॉइंट्स को कन्वर्ट करने के लिए, परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए जो फार्मूला है वो सर्टिफिकेट आपको देना होगा। वो सर्टिफिकेट उसी यूनिवर्सिटी से आपको तैयार करके देना होगा, ताकि उसके आधार पर आपका जो ग्रेड पॉइंट को उसमें परसेंटेज में कन्वर्ट किया जा सकता है।
नेक्स्ट टाइम बात करेंगे आपका जो लिस्ट ऑफ जो एलिजिबल कैंडिडेट्स, जब आपका ऑनलाइन सक्सेसफुली सभी कैंडिडेट कर देंगे, जब अंतिम तिथि जब हो जाएगी, अंतिम तिथि तक सभी कैंडिडेट्स जब तक इसको अप्लाई कर देंगे, उसके बाद शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। जो शॉर्टलिस्टेड जो कैंडिडेट्स होंगे, जो एलिजिबल कैंडिडेट्स पाए जाएंगे, जिनको इंटरव्यू के लिए जो जिनको बुलवाया जाएगा, मतलब इंटरव्यू के लिए जितना भी कैंडिडेट्स जो शॉर्टलिस्टेड होंगे उनका नाम यहाँ पे देखिए Bombay High Court का जो वेबसाइट, इस वेबसाइट में अपलोड कर दिए जाएंगे, ठीक है। और नेक्स्ट चीज़ है at the time of interview, जितना भी आपका एलिजिबल कैंडिडेट जिनको इंटरव्यू के लिए बुलवाया जाएगा वो उनके पास दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स होना चाहिए, जो रिसेंट फोटोग्राफ्स, आपका कॉपीज ऑफ आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, कॉपीज जितना है आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट का अलॉन्ग विथ ड्यूली अटेस्टेड जो फोटोकॉपीज होना चाहिए, ओरिजिनल कॉपी होना चाहिए, और एक सेट आपका फोटोस्टेट जो फोटो फोटोस्टेट कॉपी जो सेल्फ अटेस्टेड किया हुआ कॉपी आपके पास होना चाहिए, ठीक है। और जिसके जिसका जो मार्क्स जो है ग्रेडिंग सिस्टम है उनका कन्वर्जन करने के लिए और उनका कंसर्न जो यूनिवर्सिटी से एक सर्टिफिकेट चाहिए, किस आधार पर उन जो है इनको ग्रेडिंग दिया गया है, और अगर उसको परसेंटेज में कन्वर्ट किया जाए तो, तो उनका कितना परसेंटेज बनेगा, ये जो फार्मूला का सर्टिफिकेट चाहिए। अभी देखिए ये जो टोटल वैकेंसी जैसे मैंने बताया था, ये वैकेंसी को जैसे Bombay High Court, Bombay High Court और हाई कोर्ट, जो Bombay High Court के जितने भी बेंचेस है, ठीक है, वहाँ कितने कितने वैकेंसी है, जैसे यहाँ पे मैं दिखाता हूँ। देखिए लिस्ट ऑफ आपका लोकेशन के हिसाब से आपका वैकेंसी यहाँ पे आप देख सकते हैं। सबसे पहले Bombay High Court का वैकेंसी देखिए, यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर प्रोग्राम का यहाँ पे दस वैकेंसी है और डाटा एंट्री ऑपरेटर का यहाँ पे देख सकते हैं तीस वैकेंसी है। यहाँ पे देखिए जो high court of Bombay, Bombay bench जो औरंगाबाद में है, वहाँ पे देखिए आपका सॉफ्टवेयर प्रोग्राम का दस वैकेंसी है और डाटा एंट्री ऑपरेटर का दस वैकेंसी है। थर्ड जो बेंचेस है देखिए high court of Bombay bench at आपका नागपुर में जो बेंचेस है छः वैकेंसी आपका यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर प्रोग्राम का प्रोग्रामर प्रोग्रामर का है और यहाँ पे डाटा एंट्री ऑपरेटर का दस वैकेंसी है। टोटल देखिए ट्वेंटी सिक्स वैकेंसी आपका जो सॉफ्टवेयर प्रोग्रामर का और आपका डाटा एंट्री ऑपरेटर का पचास वैकेंसी। उसी तरह आपका टोटल वैकेंसी बन जाते हैं सेवेंटी सिक्स, ठीक है। और ये नोटिफिकेशन देखिए आपका चौदह सितंबर दो हज़ार, आपका चौदह सितंबर, जैसे आपका चौदह सितंबर दो हज़ार बाईस, बाईस का नोटिफिकेशन है। और यहाँ पे देखिए जो registrar general high court Bombay की तरफ से ये जो आपका एडवर्टाइजमेंट जारी किया गया है। अभी देखिए, अभी समझते हैं जो आपका सॉफ्टवेयर, जो आपका रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, यहाँ पे जो पॉइंट है रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, काफ़ी सारे बंदों की मन में ये शंका चलेगा जैसे सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को क्या-क्या काम करना होगा, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी जो आपका Bombay High Court या उनके जो बेंचेस में। तो यहाँ पे क्लियर कट यहाँ पे जो आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया गया है, जो कैंडिडेट इसको पढ़ना चाहते हैं इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। आपका क्लियर तमाम जो रिस्पॉन्सिबिलिटी जो रहेगा यहाँ पे लिख दिया गया है। उसी तरह हम बात अगर करेंगे डाटा एंट्री ऑपरेटर, उनको भी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी जो दिया गया है यहाँ पे मेंशन है, ठीक है।
देखिए यहाँ पे संपूर्ण रूप से आपका क्लियर कट तरीका से यहाँ पे आपका लिखा गया आपका जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहेगा, आप इसको खुद ही इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। और अभी दूसरी जो आपका अदर टर्म्स एंड कंडीशंस के ऊपर सबसे पहले जो एज लिमिट की बात करें, देखिए इसमें age limit, minimum age limits जो है आपका 21 ईयर्स तक रखा गया है और मैक्सिमम इसमें 40 साल तक जो है कोई भी कैंडिडेट आवेदन कर पाएगा। बट इसमें जो आपका एज काउंट किए जाएंगे, जैसे आपका date of publication of advertisement, जो एडवर्टाइजमेंट का जो पब्लिश हुआ है 14 सितंबर 2022, चौदह आपका 14 सितंबर 2022 ये, ये जो आपका एडवर्टाइजमेंट का डेट है, तो इसी डेट तक, इसी डेट तक आपका एज लिमिट जो है काउंट किए जाएंगे, चाहे आपका मिनिमम एज लिमिट हो चाहे मैक्सिमम एज लिमिट हो, इस डेट तक काउंट किए जाएंगे। उसके साथ साथ देखिए जो आपका रिलैक्सेशन, देखिए फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन जो दिया गया है, फाइव इयर्स का मतलब आपका जो S C S T candidate या जो बैकवर्ड कम्युनिटी के जो कैंडिडेट्स है, जो कि गवर्नमेंट गवर्नमेंट द्वारा डिक्लेयर किया गया जो जो कम्युनिटी है, ठीक है, उनको फोर्टी फाइव ईयर्स तक आवेदन कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए, अर्थात इसमें उनको पाँच साल का जो अपर एज लिमिट में छूट दिया गया है। नेक्स्ट अभी यहाँ पे बात करेंगे आपका डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ अपॉइंटमेंट, ठीक है, अगर कौन सी कौन सी कारण की वजह से आपको डिस्क्वालीफाई आपका एप्लीकेशन या आपका कैंडिडेचर को किया जा सकता है, ठीक है, इसमें तमाम पॉइंट्स दिया गया है, जो कैंडिडेट इसको पढ़ना चाहते हैं इसको पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपका टेन्योर। टेन्योर में पहले से मैंने बता चुका हूँ, ये जो आपका टेन्योर रहेगा, सबसे पहले जो आपका ये डाटा एंट्री ऑपरेटर का ये आपका कॉन्ट्रैक्ट बेसिस का है, और सबसे पहले तो एक साल दिए जाएंगे, बारह महीने के दिए जाएंगे। इसके बाद आपका हाई कोर्ट की आवश्यकता के अनुसार आपका पीरियड को एक्सटेंड किया जा सकता है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, इसमें क्लियरली जो पीरियड के बारे में लिख दिया है, जो कि मैंने डिस्कस कर चुका हूँ। उसके बाद यहाँ पे देखिए रेन्यूमरेशन, जो रेन्यूमरेशन दिए जाएंगे वो फिक्स आपका रेमुनरेशन जो कि मैंने ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। और उसके बाद आपका टर्मिनेशन, टर्मिनेशन देखिए, टर्मिनेशन का जहाँ तक बात करें, देखिए आपको किसी भी टाइम उसमें अगर आपका आप इनडिसिप्लिन अगर पाए जाते हैं, अगर आप आपका जो कार्यशैली या आपका जो किसी प्रकार का जो हरकत इनडिसिप्लिन हरकत के वजह से आपको किसी भी टाइम इसमें टर्मिनेशन किया जा सकता है। इसलिए आपको जो है बड़ी संयम के साथ, शांति के साथ आराम से जॉब करना होगा और आपका वर्क स्किल जो है ठीक होना चाहिए, आपका बिहेव बिहेवियर टर्नआउट ये सभी सारे चीज़ ठीक होना चाहिए। उसके बाद देखिए आपका ट्रांसफ़र की अगर बात करें, ट्रांसफ़र देखिए आपका Bombay High Court और इतना इसका जो दो बेंचेस, जैसे आपका मैंने बताया दो जो बेंचेस है, यहाँ पे जहाँ पे भी वैकेंसी होगा वैकेंसी के अनुसार आपको ट्रांसफ़र किया जा सकता है। नेक्स्ट आपका ट्रेनिंग, ट्रेनिंग जो ट्रेनिंग पीरियड का वो इसमें डिसाइड किया जाएगा जो Bombay High Court की तरफ से आपको कितना टाइम आपको ट्रेनिंग और कौन से विषय में आपको ट्रेनिंग देना है, ये आपको कोर्ट की तरफ से डिसाइड किया जाएगा। नेक्स्ट आता है आपका लीव। यहाँ पे देखिए जो लीव है आपको एक ईयर में एट डेज आपको लीव मिलेंगे, वन कैलेंडर ईयर में, मतलब एक साल में आपको आठ दिन जो आपको लीव मिलेंगे, कैजुअल वन टाइप ऑफ आपको कैजुअल लीव मिलेंगे। बाकी जो गवर्नमेंट हॉलीडे आपका संडे गवर्नमेंट हॉलीडे वो आपका छुट्टी तो रहेगा रहेगा, उसके अलावा आठ दिन का आपको छुट्टी दिए जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, नेक्स्ट अभी बात करेंगे, देखिए ये जो नोटिफिकेशन का जो तमाम डिटेल्स मैंने यहाँ पे कवर किया है, ठीक है। और यहाँ आशा करता हूँ जो मेरा देश के तमाम जो अभ्यर्थी जो कैंडिडेट्स इस पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहेंगे, ठीक है, और इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग आराम से समझ जाएंगे। फिर भी अगर आप लोगों का मन में किसी प्रकार का शंका या अगर सवाल रहता है तो पक्का मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। और दूसरी एक चीज़ कहना चाहूँगा, जो कैंडिडेट फर्स्ट टाइम इस चैनल को विजिट कर रहे हैं या अगर आप लोग पहले से विजिट करते आ रहे हैं बट सब्सक्राइब नहीं किए हैं, अगर इस तरह की आपका जॉब डिटेल्स जो जॉब अपडेट्स आप रोजाना बेसिस पे पाना चाहते हैं तो जल्द से जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके साथ साथ इसका बेल आइकन को प्रेस कर दें, ठीक है, ताकि आपको जॉब अपडेट्स जो है डेली बेसिस पे मिलते मिल सके। और दूसरी एक चीज़ है, अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आता है पक्का इसको लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, आपका जो फ्रेंड सर्कल के बीच में शेयर कर दीजिए। चलिए अभी इस नोटिफिकेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं। जय हिंद, जय भारत।